Pronunciation Basics. आप जब शब्दों को बोलते हैं तो जो लिखा है उस तरीके से बोलते हैं या वो कभी-कभी चेंज हो जाता है। अगर आप शब्दों को ठीक से ना बोलें जैसे उसे बोलना चाहिए तो अगला बंदा उसे समझ नहीं पाएगा। ओके, अब मैं आपको जरा एग्जाम्पल देता हूं, तब आपको समझ में आएगा कि प्रॉब्लम कहां उठती है। इन्होंने कहा how far is station, station, how far is station. तो इन्होंने कहा क्या, द स्टेशन, स्टेशन, स्टेशन बताइए ना। तो the place where from where we get a train. तो दीदी कहती है ओ द स्टेशन। तब ये बताती है the station is just five minutes away, पाँच मिनट दूर है, keep walking straight and you will find it. तो इन्होंने स्टेशन कहना चाहा, लेकिन क्योंकि उनकी भाषा जो उन्होंने बचपन में सीखी होगी या जो भी उनकी जिसे कहते हैं इंडिजीनियस भाषा, उसमें स्टेशन को स्टेशन कहने लगे, लेकिन वो अपनी तरफ से तो सही कह रहे थे, लेकिन अगला बंदा नहीं समझ पा रहा है। तो दिक्कत यही है कि अगर आपका pronunciation ठीक नहीं है तो अगला बंदा इसे समझ नहीं पाएगा। ओके, तो आप जो साउंड बनाते हैं, जो आवाज़ निकालते हैं, बेसिकली क्या होता है कि जब आप ये बोल रहे हैं ना, तो इनके मुंह से आवाज़ निकल रही है, ये साउंड वेव्स है, ऐसे जा रही है और इनके कान तक पहुंच रही है। तो जो साउंड वेव्स जा रही है अपने मुंह से, जिस तरीके से आप ज़बान को, अपने होंठों को अंदर से आवाज़ निकालते समय चेंज करेंगे, उसी से पता लगता है कि आप क्या बोलना चाह रहे हैं। तो pronunciation एक तरीका है जिसमें आप शब्दों को बोलते हैं और जैसी स्पेलिंग है उस और जिस स्पेलिंग से आप लिखते हैं। लेकिन बार बार ये बताना चाहूँगा आपको कि pronunciation कई चीज़ों का वो नहीं होता है जो आप बोलते हैं। जैसे एक शब्द बताता हूँ आपको, अगर ये आप पढ़ेंगे तो आप बोलेंगे कोलोनल, है ना, लेकिन ये कर्नल है, इसका जो बोलना है कर्नल है। ऐसे एक लेफ्टिनेंट है, ल्यूटिनेंट लिखते हैं उसको, ल्यूटिनेंट, इसको लेफ्टिनेंट बोला जाता है। तो कई ऐसे शब्द हैं जिसका pronunciation अलग होता है, लिखावट अलग होती है, लेकिन मैक्सिमम जो लिखा होता है वो तो वही होता है। जैसे एक छोटा सा मजाक कर रहा हूँ आपके साथ, किसी ने कहा कि अगर अंग्रेजी में टी ओ टू होता है तो जी ओ क्या होगा, तो यहाँ पर pronunciation की बात आती है। तो आपको करना क्या है, करेक्ट pronunciation करनी है, चीज़ें ठीक से बोलना है, और तभी आप क्लियरली और कॉन्फिडेंटली, थोड़ा जोश के साथ, खरोश के साथ, कॉन्फिडेंस के साथ बोल पाएंगे। सही बोलना उतना ही ज़रूरी है जैसे सही लिखना। तो अगर आपको कुछ शब्द बताऊं, ये है योर, हम इसको कैसे बोल सकते हैं, your, world, chair, wear.
अगर इसको हम बोलना चाहें तो इसको बोला जाएगा, अगर अंग्रेजी में बोला जाए तो योर, वर्ल्ड, इसमें आर नहीं आता, वर्ल्ड, चेयर, वेयर, वियर नहीं होता ये, वेयर, वेयर। अब कुछ ऐसे शब्द हैं जो बोलने में एक जैसे लगते हैं लेकिन सुनने में अलग अलग होते हैं, यानी आप लिखा अलग होगा, स्पेलिंग्स अलग होगी, लेकिन जब आप इसे बोलेंगे तो एक जैसे लगेंगे। या कई ऐसे होंगे जिनकी स्पेलिंग एक जैसी होगी लेकिन बोलना अलग होगा। जैसे एस यू एन क्या होगा, सन, और एस ओ एन क्या होता है, सन, दोनों ही सन हो गया। ये है सूरज और ये हो गया आपके आपके बेटे, सन सन, दोनों ही सन सन हो गए। अब आप सेल बोले, सेल मतलब आप एक आपके पास शिप है और वो जा रहा है, तो my ship is sailing, sail, I am going going on a sail. और कोई ये कहे कि I am going for a sale, बेचने जा रहा हूं या खरीदने जा रहा हूं, तो दोनों ही स्पेलिंग बिल्कुल अलग अलग है, अलग अलग स्पेलिंग है, लेकिन बोला एक, एक तरीके से जा रहा है। एक और एग्जांपल लिया जाए, टेल, टेल, दोनों ही दोनों टेल टेल दोनों एक ही है, लेकिन यहां पर आप पूंछ की बात कर रहे हैं, यहां पर आप कहानी की बात कर रहे हैं। तो समझ लीजिएगा कि कभी कभी जो एक जैसे शब्द बोले जाते हैं उनकी स्पेलिंग अलग होती है, और कभी कभी स्पेलिंग अगर एक जैसे दिखने वाली होती है तो उनका pronunciation अलग हो जाता है। इसको हम समझेंगे। यहां पर एक शब्द है Phonetics. Phonetics का मतलब यह है कि जब आप शब्दों को बोलते हैं, प्रोनाउंस करते हैं, तो आप किस चीज का यूज करते हैं, sounds का ना, तभी तो बोल पाएंगे। तो हर एक शब्द जो होता है उसमें एक से ज्यादा आपके साउंड निकलते हैं। जैसे अभी मैं आपको थोड़ा एग्जांपल देके बताऊंगा, लेकिन पहले ही समझ लीजिए कि जब आप अलग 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 आपके साउंड निकलते हैं, अलग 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 आपकी वाणी निकलती है, तो उन वाणियों से मिलके एक शब्द बनता है। तो Phonetics क्या हुआ? Phonetics वो विधा है, Phonetics वो साइंस है जिसमें हम पढ़ेंगे, स्टडी करेंगे sounds को। जब हम बोलते हैं तो हम जो साउंड निकालते हैं उसी की स्टडी को, उसी की शिक्षा को हम Phonetics कहते हैं। क्लियर है? Phonetics क्या हुआ? Phonetics is the study of sound that we make when we speak. तो Phonetics वो शिक्षा है जो हम लेते हैं या ये समझने की कोशिश करते हैं कि जब हम बोलते हैं तो कौन कौन से साउंड प्रोड्यूस करते हैं, कौन कौन सी आवाज निकालते हैं, वाणी प्रोड्यूस करते हैं। जैसे आप देखिएगा ये डी ओ जी है ना, मैंने डी ओ जी बोल दिया आपको, तो डी ओ जी तो डॉग बोलते हैं इसको। अगर हम इसको हिंदी में बोलें तो हम क्या बोलेंगे, इसको ड लिखेंगे, ओ औ की जगह हम औ की मात्रा लगाएंगे और इसकी जगह हम ग लिखेंगे, ठीक है, डॉग, डॉग। इसी तरीके से अगर आपको कैट लिखना है तो क्या करेंगे, ये सी है क, ए ए की मात्रा लगाएंगे, मतलब टी की जगह आप ट करेंगे तो क्या हो जाएगा, कैट।
कैट, डॉग, राइट। तो english में हमारे अल्फाबेट्स हैं 26 अल्फाबेट। कौन कौन से हैं? A B C D F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z, Z 26 हो गए। लेकिन हर एक लेटर, हर एक लेटर अपने इस्तेमाल के समय, अपने यूसेज के समय ये अलग साउंड प्रोड्यूस करता है। ओके, इसलिए ये होता है कि एक ही शब्द हम अलग-अलग वर्ड्स में हम देखेंगे, ये अलग-अलग साउंड क्रिएट कर रहे होंगे, अलग-अलग आवाजें और वाणी क्रिएट कर रहे होंगे। जैसे शुरुआत करते हैं ए से ही ले लेते हैं, ये अल्फाबेट है ए, ठीक है। अब आप देखिए जब मैं अल्फाबेट ए बोलूंगा तो, या फिर अल्फाबेट ए लेंगे, हर बार में pronunciation इसका अलग हो जाएगा। ओके, देखिए यहां पर चाहे आप कैट बोले, एप्पल बोले या बैग बोले, इसमें ए, ए जो है वो ए निकल रहा है, ए, कैट, एप्पल, बैग, ए निकल रहा है ना, ए की मात्रा है ये, एनक वाला है, कैट, एप्पल, बैग। लेकिन जैसे ही इस ए को आप कार में यूज करेंगे या फास्ट में यूज करेंगे या पार्क में यूज करेंगे तो ए आ बन गया, ए नहीं। आप इसको कैर नहीं बोलेंगे, फास्ट नहीं बोलेंगे, पैर्क नहीं बोलेंगे, खार, फास्ट, पार्क, यानी कि आ लगा रहे हैं। इसी ए का एक और वाणी सुनिए, एक और आवाज सुनिए, कॉल। अब इसमें ए को आपने ओ कर दिया, ओ, कॉल, बॉल, सॉ, ठीक। तो एक ही अक्षर को अलग-अलग वर्ड में अलग-अलग तरीके से वाणी उसकी निकलती है। अलग-अलग तरीके की साउंड होती है, आवाज होती है, वाणी होती है। तो अगर आप देखें कि जितनी भी english वर्ड्स हैं उनको हम तीन बेसिक sounds में हम डिवाइड कर सकते हैं। एक होता है वॉवल्स, बताता हूं अभी क्या होता है। एक होता है कॉन्सोनेंट्स, उसके बीच में आता है डिप्थोंग्स। डिप्थोंग्स जब दो वॉवल जुड़ जाते हैं। अच्छी बात यह है कि वॉवल केवल ए ई आई ओ यू, पूरे ए टू जेड में ये निकाल लें, ए ई आई ओ यू, ये आपके वॉवल्स हो गए। इसको हटा दीजिए, ए और जेड में से ये माइनस कर दीजिए तो आपका जो बनेगा वो बनेगा कॉन्सोनेंट्स। क्या बनेगा? कॉन्सोनेंट्स। और ये आपके हैं वॉवल्स, ठीक। तो सारा का सारा जो english वर्ड्स हैं उसमें तीन टाइप की आपकी आवाजें निकलने वाली। कैसे कैसे? पहला देखिए वॉवल्स। वॉवल्स मैंने बताया A E I O U, English alphabet में ए ई आई ओ यू ये केवल पांच वॉवल है। ए ई, गिनती करिए, ए ई आई ओ यू, लेकिन इसके साउंड जो है, इसकी आवाजें बारह है। इसका मतलब ये है कि हर एक वॉवल को हम अलग-अलग तरीके से प्रोनाउंस करिए कर सकते हैं। ए का एग्जांपल देखिए, कैट में ए होगा, कार में आ होगा, और इसी तरीके से अगर हम कॉल बोलेंगे तो ए ओ बन जाएगा, राइट।
जब हम वॉवल साउंड निकालते हैं और उसी तरीके से एक एग्जांपल आपको और दे देता हूं। आई कैसे होता है? Bit, B I T, bit. तो हम ये जो english लेटर आई है बिट में, हम इसका जो साउंड निकाल रहे हैं वो कैसे निकाल रहे हैं? बिट, बिट, ई, ये तो मात्रा लगी है ना, वो आ गया इसमें। तो हम हिंदी में अगर आप बात करेंगे तो बेसिकली वॉवल जो होते हैं मात्रा के में ज़्यादा यूज होते हैं। अब इस बीट को बोलिए और आप देखिए बिट कैसे आप बोल रहे हैं, वॉवल साउंड केवल बिट, ई ई ई आपको सुनाई देगा। बिट, बी और टी तो ब, ब तो है, ट भी है, लेकिन ब और टी को बीट बनाना ये इसका नाम है। अब आइए आप, मैं डिप्थोंग्स पे आता हूं, लेकिन पहले कॉन्सोनेंट जरूरी है। कॉन्सोनेंट्स वो साउंड है जो या ना तो डिप्थोंग्स है, डिप्थोंग्स है, ना ही वॉवल्स है। डिप्थोंग्स अभी मैं आऊंगा, उसके अलावा जितने भी होंगे वो कॉन्सोनेंट्स होंगे। जैसे आप देखिए, अगर आप पी और टी यूज करेंगे और इसके बीच में आप ओ लगा रहे हैं तो ये हो जाएगा पॉट। जैसे मैंने कहा था मात्रा लगाने के लिए पॉट तो वैसे ही है, ओ हो गया ये केवल ओ के लिए क्योंकि ओ वॉवल है, पॉट, पॉट। अब आइए डिप्थोंग्स पे। डिप्थोंग्स का मतलब ये होता है कि जब दो वॉवल्स एक साथ जुड़ते हैं, डिप्थोंग, दो vowels A E I O U में दो एक साथ जुड़ेंगे, ओके। तो होता ये है कि इसमें एक वॉवल के साउंड से शुरू होता है और दूसरे में जाके खत्म होता है। जैसे आप देखिए, ये है हाउस, हा ऊज, हाउस। तो ये ओ यू जो आपने कहा है ना, वो डिप्थोंग है। आपने हुज नहीं कहा, या, या हुज कहते हैं या हुज, होज या हुज। अगर मैं इसको ऐसे लिखूं, देखिए ये बन सकता है H O S E या H U S E, hose या हुज बोल सकते हैं, लेकिन ये ओ यू मिला तो ये बोलेगा बन गया हाउस, हाउस। क्या बना? हाउस। अब इसको थोड़ा और समझते हैं, थोड़े और एग्जाम्पल लेंगे, क्योंकि अलग अलग साउंड, जैसे मैंने आपको बताया कि तीन टाइप के होंगे। एक हो गया आपका वॉवल साउंड, एक दो एक से ज्यादा वॉवल मिला लिए तो डिप्थोंग हो गया, और तीसरा हो गया कॉन्सोनेंट। हम्म, इसको देखिए पहले, यहां पर क्या है कि आप ई ई की मात्रा लगा रहे हैं, ई ई तो स्लीप, दो ई लगे, कीप, ई थोड़ा देर तक बोलना है, ये ई की मात्रा पीछे की मात्रा है, फील, ई पीछे की मात्रा, फील। लेकिन यहां पर आप आइए, ये आपका शॉर्ट आई हो गया, मतलब अब आपको ये जो पीछे की मात्रा है ये आगे की मात्रा हो गई। अब आपको केवल स्लिप, डिप, फिल, इसको आप ये नहीं बोल सकते feel, deep, no, slip, dip, fill, ये होगा स्लीप, कीप, फील। यहां पर आइए, यू यू यू, ऊ की मात्रा आ गई इसमें, ऊ की मात्रा, ठीक है, तो ऊ की मात्रा आ गई। अब से छोटी ऊ भी है, बड़ी भी ऊ भी है, छोटी जैसे छोटी ई और बड़ी ई मैंने बताया, ऐसे छोटी ऊ और बड़ी ऊ भी है। देखिए book, book, double O, लेकिन ये एक ही ओ यूज हो रहा है इसमें, बुक, पुट, उ उ उ, ये शॉर्ट यू है, ओ ओ यू बन जाता है, फुट फुट फुट। अब इसको थोड़ा लंबा करेंगे, यही हो जाएगा। बुक की जगह हम जैसे टी लगाएंगे, के की जगह बूट ग्रुप टू, इसको हम ऐसे नहीं बोल सकते, बूट ग्रुप टू नहीं बोलेंगे, बूट ग्रुप टू। ये हो गया किसका, वॉवल साउंड हो गया। अब इसमें डिप्थोंग ले रहे हैं, डिप्थोंग मतलब एक से ज़्यादा हम मिला रहे हैं। यहाँ पर एक जैसे है, यहाँ हमने अलग नहीं मिलाया, इसलिए ये बुक ही बना, इसलिए हमने बूट नहीं, नहीं कहा इसको, या बूट नहीं कहा, ये दो दोनों एक जैसे, ठीक है, इसीलिए हो गया। अब हम अलग अलग लगा रहे हैं, ए ई आई ओ यू में इनके कॉम्बिनेशन हो गया। ई ए ई ए ये हो गया नियर, ई ए नियर, तो बेसिकली नी आ न और र तो है, ई ई साउंड हो गया, ये ई इसके लिए, य इसके लिए, डियर, ई की मात्रा और य, ई य, ही य, हियर हो गया। अब अगर हम ए और ई, ए और ई देखिए कॉम्बिनेशन एक साथ जरूरी नहीं है, ये एक पहला हो सकता है, दूसरा हो सकता है, मतलब एक बीच में कॉन्सोनेंट भी हो सकता है। तो लेट, केक, गेम, ये ए हो गया है ना, ए ए लगाना इसमें। अगर ओ ए एक साथ लग रहा है फिर क्या होगा, जिसमें ओ ओ ओ मो बोट लोन मोस्ट। अब आप बोलेंगे इसमें तो साउंड है ही नहीं, ये इसलिए जुड़ा हुआ है कि आपको बता दें कि ये किस तरीके से साउंड कर रहा है। मोस्ट, बोट, लोन, ओ का साइन है। ओ यू, इसमें ओ यू है, इसमें केवल ओ है। देखिएगा इसमें दूसरा वाला डिप्थोंग नहीं है, लेकिन फिर भी इसको एग्जाम्पल के तौर पर बताया गया है कि जब ओ यू और ओ यू मिलेगा तो ये इसी की तरह साउंड करेगा, माऊ, आऊ, आऊ साउंड होगा, माउथ, काऊ, क्लाउड, आऊ। अब ये कॉन्सोनेंट्स में, कॉन्सोनेंट्स में कोई दिक्कत नहीं है, कॉन्सोनेंट में तो वही चलेगा जो होता है। जैसे प है, प साउंड, पेन, पेन, ये इसने वॉवेल के साथ अपनी साउंड ली है। रिपोर्ट, रिपोर्ट, स्टॉप, स्टॉप, यहाँ पर साउंड है ट का, ट्रेन, स्टोरी, पुट, मतलब आपका साउंड कॉन्सोनेंट का वही रहता है, जो इसमें वॉवल लगेगा ना वो इसके साउंड चेंज कर देता है। मैंने बताया ना वॉवल ही है मात्रा के लिए जिम्मेदार। के साउंड, बुक, कोल्ड, म्यूजिक, यहाँ पर आइए, ये कौन सा साउंड है, ल, लुक, प्लेस, स्कूल। चलिए साहब, हमने समझने की कोशिश की sounds की Phonetics के बारे में और तीन जो अलग पार्ट्स होते हैं। अब इसको समझते हैं, व्हाट इज phonetics? Phonetics क्या होता है? अभी मैंने देखा, it is the study of how many words the English language has, बिल्कुल गलत। It is the study of how we write words in English, नहीं। It is the study of how people understand sentences, नहीं। तो क्या सही हुआ? It is the study of sound, जो आवाज़ें आती हैं, वाणी है, जब हम बोलते हैं तो आवाज़ें कैसे निकलती वो है। What are the different types of sounds used in used in English pronunciation? तो भाई सबसे पहले तो ए ई आई ओ यू हो गया, ये तो है ही है ही है। इन दोनों का कॉम्बिनेशन लेंगे या दो इनके कॉम्बिनेशन लेंगे तो डिप्थोंग बन जाएगा। ए आई ओ यू को ए टू जेड से माइनस कर दीजिए, जो बचेंगे वो कॉन्सोनेंट्स हो गए, तो आपका डी हो गया answer, all of the above. चलिए साहब, ये बात हुई आपकी Pronunciation Basics की। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप सभी की।